सो हाई गाईस तो आप सभी को बाता है कि आपको अपने गेम के अंदर पुस्पा कॉलाबड़सन देखना को मिले वाले अब भाई ये जो कॉलाबड़सन इवेंट है ये फ्री फार गेम में सबसे उनिक कॉलाबड़सन इवेंट होने वाले है और जब कि कुछ ऐसा करेंगे कुछ और भी अपडेट्स के बारे में जैसे कि 20 नवेंबर को आपको अपने गेम के अंदर एक न्यू फटेट हुल का इवेंट देखनों को मिलेंगे जहाँ पर आपको फिष्ट का स्किन देखनों को मिलने वाले है उसके बारे में बात कर लेंगे आज किस वीडि को सुरू करते हैं मतलब बहुत सरा अपडेट्स तुमको देना है तो आप लोग बस वीडियो को देखते रहों तो आओ गईस सबसे पहले हम बात करते हैं आने वाले गेम में नीव माल्टी वाइंडिंग सिस्टेम के बारे में देखो यह जो सिस्टेम है बहुत टेम से हमक अपर ओल्लीड इसको दे दिया गया है सिर्फ गईस अगर हम बात करें अपने इंडिया सरवर की तो हमें अपने इंडिया सरवर के अंदर ही यह माल्टी वाइंडिंग सिस्टेम अब तक देखनों को मिला नहीं है इससे हमें दो फाईदा होगा सबसे पहली बात अपने एक अगर हम Facebook में कुछ गलत काम करते कुछ illegal activity करते तो क्या होता है Facebook का जो कैसकते हो identity information है वो आता है फिर Facebook अपना ID जो हो बंद होता है तो फिर हम फुरी वार केम को खेल नहीं पाते अब बहुत सफ़ाई लोग Facebook का password बगरा change कर देते फिर बाद में उन्हें याद नहीं रहता कुछ दोस्त को देते हैं तो ओ लोग hack मार लेते तो इन सारे problem से तो बज़ जाओगे क्योंकि ये multi-winding system आने के बाद तुम लोग अपने Facebook ID को Google अकाउंट के दुआरा जोड सकते हो मतलब Gmail account के दुआरा अब तुम्हारे mobile में बीना Gmail के प्लेश तो रोपेन होगा नहीं Gmail तो होगा ही सभी के mobile में तो उस Gmail के साथ तुम लोग अपने Facebook को जोड सकते हो फिर अगर जूड जगा किया होगा अगर तुम्हारे Facebook का password तुम भूल भी जा चुके हो कोई दिक्कत नहीं है Gmail के दुआरा तुम Free Fire ID को एक्सेस कर पाओगे और तो और गाइस माल लेते कि आप लोगों ने Gmail ID का password गुमा दिये हो तो भाई जब जुडा हुआ है Gmail का password फार गेड भी होता है और रिमूब भी होता है तुम नया password डाल सकतो बहुत इजिली जबकि Facebook में इतना इजिली होता नहीं है अगर password भूल जाते है तो बहुत दिक्कत आते है बट Gmail आइकाउन बे ऐसा होता नहीं है तो यह तुमको benefits देखनों को मिल जाएगा तो मेरे तरह बहुत प्लियर होंगे जो कि बहुत खर्च कर चुके मैं तो भाई छे साल से मतलब फ्री फार खेल ला हूँ तो आपको पता है कि मेरे ID में क्या क्या होगा अब दुक्वार ID से बहुत प्यार है हमें तो इसलिए ID को सेफ रखना बनता है तो गरना वले सिस्टम को अगर इस पर गेम के दे देंगे तो बहुत बढ़िया होगा तो खैर अब इसके बाद विडियो में आगे बढ़ते बात करते है निक्स्ट अपडेट के बारे में जैसे इमाल्टिवार निक्स्टम आ जाएगा मैं तुम्हें इसके बारे में और भी बाते बता दूँगा तो बिसिकली गैस हम यह पर जो नेच्ट अपडेट कफर करने वाले है वो एक्चुल में रैंपेज इस्पेसल M1014 को लिकर होने वाले है दो को दर असल बात कुछ ऐसा है कि आप में से काफिसरे वालोग ऐसे हो जो कि M1014 गनिस्किन गेम में चलाते हो और उनको इवोलिशन M1014 दो बैक मिला नहीं है तकि वो बाई करे लेकिन अगर एवो एमटेन हो चाहे एवोलिशन M102.0 हो दोनों में अगर किसी भी गनिस्किन को बैक किस में कराएंगे वोल्ट इवेट के अंदर उसके अंदर से निकलना बहुत मुस्किल होता है कि एवो वोल्ट के अंदर डाइवन बहुत जदा लगता है अगर उस बेसिस में बात करें तो यह जो रिंग इवेट होता है यहांपर हमें टोकेन का सुभिधा देखनों को मिलते है जिससे कि गनी स्केन में काफी कम डाइबन के अंदर देखनों को मिलता है Evo Vault के अंदर एक गनी स्केन लेने में हमें तकरीबां 300 डाइबन खर्च करना पड़ता है जबकि यही पारा का रिंग इफेंट के अंदर आपको रैंपेज वाला M14 गर्णी स्किन बैक देखना को मिल जाए तो आपको यह 1500 से लेकर 2000 टाइमन के अंदर इसे लिए देखना को मिल जाएगा इस पिन करते हैं तो बहुत से फाइलों का नसीब बढ़िया होता है तो उनको पहले ही देखना को मिल जाता है तो खर में अनमुद्दी की बात करते हैं आपको जो रैंपेज वाला M14 गर्णी स्किन है यह आगे आने वाला टाइम पर यानि की ओवी 47 अपडेट के बाद आपक पने ंदर देखना को मिल जाएंगा न्यो यार कर ड़ी स्किन को मिल जाएक तक wurde है तो दर असल गैस इहाँ पर अम बात कने वाले है 21 तारीख को लिए पर आपको देखना को मिल जाएगा 21 नेफिंबर के दिन अपने गेम के अंदर एक्च्वल में इसको दिया जाएगा अपने फिश्टी स्किन देखना को मिल जाएगा और वह भी नया वाला पूराना वाला कुछ नहीं तो आपके सामने एक बहुत बड़ी आफसन आ रहा है इच्छा कि हमें निया फिश्टी स्कीन भाई करना चाहिए तो फिर आप लोग 21 तारिक के दिन फेटरु लिवेन में स्पिन बगारा मार के इसको भाई कर सकते हो बिल्कुल गैरेंटेड है आदर इवेंट्स यह होगा नहीं तो 1100 डैमनी खर्चने बले उससे जदा एक वि इवेंट के बारे में वैसे दोको और यह कुछ ज्यादा मैं इसके बारे में बात्चित नहीं करने वाला हूँ थोड़ा सा बात करके मैं वीडियो में आगे बढ़ जाओंगा एक्च्छल मैं आपको इस ओवी 47 अपड़ेट में गेम के अंदर ओइंटर इवेंट देखनों मिलेंगे एंड अप लोगो बहुत माझाएगा इस पर अपने उइंटर इवेंट गेम के अंदर जब चलेगा उस टेम पे गेम प्ले करने पर वैसे दोको उइंटर इवेंट के थीम पे आपको ओल्ड आइटेम्स गेम के अंदर बैक मिलेंगे पॉसिवेल चांस यह भी है क पंदर तरीक के बाद जैसे अपना एडवर्ण सर्वर उपन हो जाएगा उसके बाद फिर उइंटर इवेंट के बारे में और भी बहुत से अपडेट्स पता चलेगा जैसी पता चलेगा फिर आपको आगया आने वरे टाइम पे मैं ओवी का फर अप कर दूंगा फिलाल इस पर देख पा रहे हो रैमपेज बंडल को मेंन सब कर देखने को मिले हुए थे और मैंने इस लिए आज आज आपको यह भी बताए है कि आपको रैमपेज इस पेसल एंतिन हुटिन गनिशकिन का जो ए गिंसके बैक देखने को मिल जाएगा कुछ इंकोड़ेंडर बंडल को पर mention किया जा रहा है साइद आगे जाकर तुमको इसी कॉलबरेशन के चलते गेम के अंदर इंकुबरेटर बंडल बैक देखना को मिल जाएगा इस कॉलबरेशन के बारे में अगर हम कुछ और बात चीत करें तो भाई इसलिए गरणा को कुछ ऐसा फ्रीकर रिवाट्स देना पड़ेगा तकि आगे जाकर ऐसे कॉलबरेशन इवेंट और ज्यादा दमदर हो तो जब कि ये फ्री फार गेम में फर्स्ट बार होने वाले है और आपको पता है जब जब हमें अपने गेम के अंदर फर्स्ट तेम में कुछ इवेंट्स देखनों को मिलते है जाईरी सी बाते ओ बहुत बढ़ी अतारीके से होता है अब ये जो पुस्पा कॉलर बडशन इवेंट अपने गेम के अंदर आने वाले है इसके थिमपे गईज आपको काफी सारे फरी कर रिवाट्स देखनों को मिलेगा इसका पीक डे एनाउंस किया जाएगा जिस दिन आपको अलग तरीके से फरी कर रिवाट्स देखनों को मि जाए नहीं जाएगा जो चीज निकल कर रहा है था उतना हमने आपको दिखा दिया है अब बाकि इसके लिए हमें पंदर तरीक का वेट करना पड़ेगा उसके बाद हमें अपने गेम के अंदर ये जो कॉलर बडशन इवेंट देखनों को मिलेंगे इसके बारे में काफे ज दिखा दूँगा वाट पॉसेवेट चांज ये है कि आपको फुरी में इमोट बंडल ये सब कुछ देखनों को मिलेंगे अब इसके लिए हमें थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा उसके बाद सारा कुछ हम आपको विस्तर में बता देंगे तो खैर ये होने बाले एप उस